हेलो दोस्तों, दोस्तों मैं विजय एक बार फिर आपका बहुत बहुत वेलकम करता हूं History with Yuva में। 1210 में ऐबक चौगान खेलते हुए रात के नशे में घोड़े से गिरा और गिरकर चल बसा। पिछली क्लास यहाँ तक पहुंची थी, आज की क्लास से हिस्ट्री को हम आगे बढ़ाएंगे, ठीक है। पिछली क्लास ज़रूर देखा करो, पिछली क्लास में पूरी फिल्म होती है, फिर आगे चल जाता है इतिहास तो मज़ा नहीं आ पाता, ठीक है, क्योंकि इतिहास तो फिल्म है, मज़ा नहीं आ पाता ना, शुरू से देखा करो, ठीक। तो पिछली क्लास को आप ज़रूर देखें, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर करें, पूरी वीडियो देखें, पसंद आता है तो ही चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ठीक। तो 1210 में रात के नशे में ऐबक तो चल बसा। इधर देखो आप, लाहौर से शासन चलाता था, उसका एक लड़का था कुतुबुद्दीन ऐबक का, आराम शाह। आराम शाह शासन करने के लिए गद्दी पर बैठ गया। और ये भाई साहब जिम जाते हैं, क्लास में सामने बैठते हैं, बीड़ी पीते हैं, सिगरेट पीते हैं, यानी कि कुल मिला के 8 महीने शासन कर पाया, ऐसा राजा बना ये आराम शाह, 8 महीने। इसे बदायूं के सूबेदार, बदायूं के सूबेदार या गवर्नर iltutmish ने आक्रमण करके मार दिया। किसको? आराम शाह को। और भारत का पहला इस्लामिक सुल्तान बन बैठा, भारत का पहला सुल्तान iltutmish बन बैठा। एफिडेविट साथ लेके चल रहा है ये शपथ पत्र, जिसपे ईरान के खलीफा, इराक या बगदाद के खलीफा का सिग्नेचर है। आराम शाह को मौत के घाट उतार दिया और यहाँ से सीधा लाहौर से दिल्ली आ गया और दिल्ली में अपना राज्य अभिषेक 1211 किसने करवा लिया? iltutmish। iltutmish भारत का पहला सुल्तान, भारत में तुर्की साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक, भारत में तुर्की साम्राज्य का पहला सुल्तान जो बेलिड सुल्तान है वो कौन है? iltutmish है। तो ये iltutmish है कौन, इसकी कहानी समझो आप। iltutmish कौन है?
ठीक, ये iltutmish भारत का पीस नहीं है, ये तुर्क का है। ठीक, iltutmish के पिता का नाम था ईलाम खां, ईलाम खां। और ईलाम खां था घोड़े का व्यापारी, घोड़े बेचता था लपक। इसके थे चार लड़के, चार लड़कों में सबसे छोटा लड़का है iltutmish, सबसे योग्य लड़का है, सबसे अच्छा लड़का है और पिता इसको सबसे ज़्यादा प्यार करता है। किसको? इलाम खां को। हर बार अपने लड़के को साथ लेकर जाता है घोड़े बेचने। क्यों? क्योंकि बाकी के जो तीन भाई हैं वो इससे जलते हैं, इसकी प्रतिभा से जलते हैं, तो इलाम खां साथ में लेके जाता है। ठीक, अब देखो एक सेकंड, साथ लेके जाता है कौन? इलाम खां। एक टाइम ऐसा आया कि इलाम खां उसको घर छोड़ के चले गया कि घर की देखभाल करना, तीनों भाई तो ऐसे ही हैं, निकम्मे नकारा। तो इसका फ़ायदा उठाकर तीनों भाइयों ने iltutmish को एक गुलाम बाजार में बेचा है और वहाँ के गुलाम बाजार वालों ने उसको ईरान, ईरान में सबसे बड़ा गुलाम बाजार लगता था, ईरान के गुलाम बाजार में बेचा है iltutmish को। तो ईरान के गुलाम बाजार में मोहम्मद गोरी गया था। याद करो बारह सौ, ग्यारह सौ इक्यानवे में, ग्यारह सौ इक्यानवे में तराइन के पहले युद्ध में मोहम्मद गोरी हारा और हारने के बाद गया था तैयारी करने। तो तैयारी करने के लिए गया तो उसने ईरान से कुछ गुलामों को खरीदा था। इसमें कुतुबुद्दीन ऐबक है, इसमें iltutmish है, मोहम्मद बिन बख्तियार खलजी है, ताजुद्दीन यालदुज और नासरुद्दीन कुबाचा भी मोहम्मद गोरी के ही गुलाम थे। ठीक, तो इसको मोहम्मद गोरी ने क्या करा, खरीदा। जब इसको खरीदने गया तो पता चला कि भाई मोहम्मद गोरी आया है गजनी का सुल्तान, तो उसका रेट बढ़ा दिया। किसका? iltutmish का रेट बढ़ा दिया। कहता कि चालीस की जगह आज से ये अस्सी हज़ार में बिकेगा, ऐसा समझ लो। तो मोहम्मद गोरी ने कहा कि इसको हम नहीं खरीदेंगे तो इसको कोई नहीं खरीद सकता, इस पे बेन लगा के आ गया। ठीक, इसको पीछे से चुपचाप से कुतुबुद्दीन ऐबक गया, क्योंकि योग्य था ये, और इसको खरीद लिया। किसको? iltutmish को। इसलिए कभी-कभी कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम भी इसे कहा जाता है। तो ईरान के गुलाम बाजार से खरीदा था इसको, किसने? कुतुबुद्दीन ऐबक ने चुपचाप से। और ये व्यक्ति तराइन के दूसरे युद्ध ग्यारह सौ बानवे में मोहम्मद गोरी की तरफ से लड़ा। ग्यारह सौ चौरानवे ये चंदावर के युद्ध में लड़ा। ग्यारह सौ छियानवे गुजरात के युद्ध में भी ये लड़ा और एक लेफ्टिनेंट गवर्नर की पोस्ट पे पहुंच गया। इतना प्रतिभा का धनी। ठीक, तो 1196 में इससे खुश होकर मोहम्मद गोरी ने दासता से मुक्त कर दिया। कहते कि आज से तुम स्वतंत्र, और इसको अपनी सेना का एक कर्नल बना लिया, अपनी सेना का एक क्या बना लिया, सेनापति बना लिया, सिपाह सलार। देखो प्रतिभा, एक गुलाम भी सेना का सेनापति बन सकता है, ये प्रतिभा है किसकी, iltutmish की। तो इसी व्यक्ति ने आराम शाह की हत्या की आठ महीने बाद और 1211 में अपना राज्याभिषेक दिल्ली में करवाया, वो शासक बन गया। ठीक, तो iltutmish की ये पहले से ही प्लानिंग थी कि अपना ससुर जैसे ही निपटेगा, ये कुतुबुद्दीन ऐबक का दामाद भी है, गुलाम भी, लड़की की शादी की थी कुतुबुद्दीन ऐबक ने। तो iltutmish की ये प्लानिंग थी कि अपना ससुर जैसे ही निपटेगा अपन जाके सिंहासन पे कब्जा जमा लेंगे। ठीक, तो अब इस समय दिल्ली में कौन है? दिल्ली में इस समय आकर बैठ चुका है अपना iltutmish. ठीक, ये दिल्ली में है। देखो भाई, मैं यहाँ पे पूरा बोर्ड भर लूँ ऐसा और इस पे आपको लिख दूँ पूरा कि ऐसा ऐसा था और आपको पढ़ाऊँ, वो मुझे नहीं आता, मुझे कहानी की तरह पढ़ना अच्छा लगता है। ठीक, तो यहाँ देखो दिल्ली में कौन बैठ गया है इस समय, iltutmish बैठ चुका है। ठीक, तो ताजुद्दीन यालदोज है यहाँ, जो पंजाब से गजनी तक राज कर रहा है। ठीक, नासिरुद्दीन कुबाचा ने इनकी लड़ाई का फैसला उठाया, फायदा उठाया। iltutmish की लड़ाई और किसकी लड़ाई, अपने आराम शाह की लड़ाई, और मुल्तान पर अटैक कर दिया और लाहौर को भी जीत लिया। दोनों पर किसका शासन है इस समय, लाहौर। ठीक, नासिरुद्दीन कुबाचा का। यहाँ पर अली मर्दन खां को भेजा था बंगाल में शासन करने के लिए कुतुबुद्दीन ऐबक ने, तो इसको कहा था कि शासन करना, तो ये सांप बन रहा है, इसने स्वतंत्र सत्ता घोषित कर दी। ठीक, रणथंबोर और ग्वालियर में, रणथंबोर और ग्वालियर, रणथंबोर और ग्वालियर में राजपूतों ने भी स्वतंत्र सत्ता की स्थापना कर ली और iltutmish इस समय शासक बना। तो ताजुद्दीन यालदोज, नासरुद्दीन कुबाचा और अली मर्दन खां का कहना है कि तू और मैं एक ही पोस्ट के हैं, तू भी गुलाम हम भी गुलाम, और ऊपर से तू इलवारी तुर्क है और हम हैं कुतुबी सरदार। ये कुतुबी वंश के हैं, ये भी कुतुबी, ये भी कुतुबी, ये भी कुतुबी। Iltutmish इलवारी तुर्क है, ये ऐबक का गुलाम और दामाद है, ना कि वंशज। ठीक, और ये शमसी वंश का है, इसने शमसी वंश की स्थापना की, शमसी वंश का। तो इन लोगों ने इसका विरोध किया कि भाई तू कैसे शासक बन सकता है। तो यहाँ के जो छोटे छोटे गुलाम थे, इन गुलामों ने भी कहा कि भाई हम तुझे शासक कैसे मान लें। तो अब Iltutmish सत्ता के लिए करेगा संघर्ष। ठीक, अब देखो Iltutmish का साम्राज्य विस्तार और संघर्ष है ना, इधर देखो Iltutmish का संघर्ष, यहां लिख देता हूं मैं संघर्ष। ठीक, सबसे पहले Iltutmish ने राजा बनते से ही, सुल्तान की उपाधि लेते से ही, बेलिट सुल्तान है ये, सुल्तान बनते से ही सबसे पहले इन छोटे छोटे गुलामों को अपनी साइड जोतना शुरू किया कि अगर इनको काबू में कर लिया, क्योंकि ये पार्षद हैं, पार्षद छोटे छोटे रहते हैं ना, तो पार्षदों को काबू कर लिया तो बड़े बड़े राजाओं को काबू करना आसान हो जाएगा। तो इनको काबू करने के लिए ईरान की इक्ता प्रणाली को भारत में लागू किया, इक्ता सिस्टम। इसमें देखो ये राज्य होता है ना, ये राज्य है, इस राज्य को इसने 40 भागों में बांट दिया, इसीलिए इसे कभी-कभी चालीसा या तुर्कान चहलगानी भी कहा जाता है, तुर्कान ए चहलगानी। ठीक, 40 गुलाम सरदारों का ये एक समूह है, एक संगठन है। Iltutmish इन पर निर्भर भी हो जाएगा आगे चल के। तो इक्ता प्रणाली को इसने कहाँ पर लागू किया? भारत में, जो ईरान की थी। ठीक, और इनको एक एक राज्य दे दिया, यहाँ पर भी एक सरदार, यहाँ पे भी, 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 सब दूर। ये खुश, इनको जोत लिया। ठीक, कितना चालू है देखो Iltutmish की बुद्धि देखो आप, कितना अच्छा दिमाग चलाया। 1218 आ गया। 1218 मैं इधर की स्थिति पढ़ा दूं पहले। ठीक, 1218 में ख्वारिज्म साम्राज्य, ख्वारिज्म साम्राज्य पूरे मध्य एशिया का साम्राज्य बन गया, पूरे मध्य एशिया पे कब्जा, ईरान, इराक, तुर्क सब पे इसका कब्जा हो गया। ठीक, 1218 में।
बारह सौ अठारह तक किसका? ख्वारिज्म शाह का पूरे मध्य एशिया पर कब्जा हो गया। ठीक, बारह सौ बारह की घटना है, बारह सौ अठारह तक पूरे में इसने कब्जा कर लिया। बारह सौ बारह की घटना है, ताजुद्दीन यालदुज जो कहता था कि गजनी मेरा है, ये कहता था कि ये भी मेरा, ये भी मेरा, पूरा देश तेरा है, इसको तीन जूते मार के भगाया किसने? ख्वारिज्म शाह ने। केवल पंजाब का ये सूबेदार रह गया, गजनी पर भी साम्राज्य स्थापित कर लिया किसने? ख्वारिज्म शाह ने। ठीक, ये है स्थिति कहाँ की? गजनी की, मध्य एशिया की। बारह सौ अठारह तक पूरा मध्य एशिया किसके अंडर में है? ख्वारिज्म शाह के अंडर में है। ठीक, इधर आओ, बारह सौ बारह में यहाँ हार के वापस आ गए। अब iltutmish को परेशान कर रहे हैं, तो iltutmish ने इनको तो जोत लिया। बारह सौ पंद्रह में आक्रमण ताजुद्दीन यालदूज, ताजुद्दीन यालदूज पर आक्रमण कर दिया किसने? iltutmish ने। iltutmish ने बारह सौ पंद्रह में आक्रमण किया ताजुद्दीन यल्दूज वर्सेस iltutmish. ये है भैया तराइन का तीसरा युद्ध। ठीक, बारह सौ पंद्रह तराइन के तीसरे युद्ध में ताजुद्दीन यालदोज को मौत के घाट उतार दिए किसने? iltutmish ने। उत्तर पश्चिम, इधर देखो, ऊपर हिमालय, अरावली, इधर चलो पश्चिमी घाट, इधर चलो हिंदू कुश पर्वत है। केवल एक ही हिस्सा है जो भारत को परेशान करता था, वो था उत्तर पश्चिम। और यहाँ पर अपनी सत्ता को स्थापित करना ज़रूरी होगा, क्योंकि ख्वारिज्मों ने सिंधु नदी तक अपना शासन जमा लिया और उसको भरोसा नहीं है कि ये लोग कुछ कर पाएँ, इसलिए बारह सौ पंद्रह में तालो-, ताजुद्दीन यालदूज पर हमला किया और उसको हरा दिया। ठीक, ये उत्तर पश्चिम की सीमा पर कब्जा हो गया। उसके बाद सीधा आक्रमण किया नासिरुद्दीन कुबाचा। नासिरुद्दीन कुबाचा को हराया और इसको इतना मारा, इतना मारा, इसके कपड़े फाड़ डाले, इसको इतना दुख हुआ पिटने के बाद कि इसने क्या किया दोस्तों, सिंधु नदी में कूदकर आत्महत्या कर ली। इसको इतना दुख हुआ कि यार मैं अपने पोस्ट वाले व्यक्ति से कैसे हार गया। कभी-कभी ऐसा होता है ना कि अपने वेट वाले रेसलर से हार जाओ तो उनको बुरा लग जाता है, ऐसे ही इसको भी बुरा लग गया कि अपने पोस्ट वाले से कैसे हार गया, तो इसको बुरा लग गया, इसने सिंधु नदी में कूद के आत्महत्या कर ली। ये भी सुरक्षित। ठीक, आगे देखो, आज मेरा माइक पता नहीं कैसा हो रहा है, आगे देखो, इसको मिटाना पड़ेगा।
ठीक, आगे की कहानी इधर ये गया, ठीक, इधर पे ये पूरा हो गया है। तराइन का तीसरा युद्ध याद रखना भाई, अभी iltutmish का संघर्ष ही चल रहा है। अब देखो iltutmish की बंगाल विजय, ठीक, बंगाल विजय। अली मर्दन खां स्वतंत्र सत्ता की स्थापना कर लेता है, जबकि कुतुबुद्दीन ऐबक ने कह के गया था कि भैया शासन चलाना है, साहब नहीं बनना, तो ये साहब बन रहा है, कहते कि हम साहब टाइप के दिखते हैं। iltutmish ने भेजा अपने बड़े लड़के को। iltutmish के तीन, तीन पीस थे iltutmish के, ठीक, तीन पीस। इसका एक पीस था रुकनुद्दीन फिरोज शाह। ये जो मैं बोलता हूँ आप upsc में मेंस में लिख देना जाके, आपको पूरे नंबर मिलेंगे, गारंटी है मेरी, और मुझे भी मिलेंगे। रुकनुद्दीन फिरोज शाह, एक है रजिया और एक लड़का है नासिरुद्दीन महमूद। नासिरुद्दीन महमूद सबसे ज़्यादा योग और कुशल लड़का है किसका? iltutmish का। iltutmish बहुत प्रेम करता है नासिरुद्दीन महमूद से। इसको युद्ध करने के लिए भेजा अली मर्दन खां से। अली मर्दन खां को मार डाला। बिहार और बंगाल भी अब iltutmish के साम्राज्य में शामिल। ठीक, इसकी राजधानी दिल्ली है, ध्यान रखना भैया, दिल्ली का इसलिए ये प्रथम सुल्तान है। देखो अली मर्दन खां को मार दिया, बंगाल बिहार एक बार फिर से कब्जे में। बंगाल बिहार चाहे हिंदू राजा रहे, चाहे पूरे इस्लामिक राजा रहे, चाहे ब्रिटिश शासन रहे, हमेशा सत्ता को चुनौती देने वाला स्टेट रहा है बंगाल। बंगाल इतना समृद्ध हो जाता है इस टाइम आते आते, क्योंकि बंगाल कपड़ों का, वाइट कॉलर जो कपड़े होते हैं, सूती वस्त्रों का भंडार यहाँ पर था और बहुत अच्छा विदेश व्यापार था, क्योंकि देखो बंदरगाह समुद्र से लगा हुआ है पूरा, यहाँ से क्या चलता है, यहाँ से व्यापार चलता है। तो बंगाल जीतना भी जरूरी है, क्योंकि आर्थिक दृष्टि से बंगाल एक महत्वपूर्ण स्टेट रहा है हमेशा। नासिरुद्दीन महमूद ने इसको जीत लिया। ठीक, अब हुआ क्या कि नासिरुद्दीन महमूद यहाँ पे खुद शासन करने लगा। तो इवाज खां ने, देखो इवाज खां, इवाज खां ने क्या किया, विद्रोह कर दिया। इवाज खां जिसे कभी-कभी गयासुद्दीन भी कहते हैं, गयासुद्दीन और इवाज खां एक ही व्यक्ति है। तो इवाज खां ने क्या किया, विद्रोह कर दिया और नासिरुद्दीन की हत्या कर दी। Iltutmish के जीवन का सबसे बड़ा दुख, Iltutmish के जीवन की सबसे दुखद घटना ये रही कि इवाज खान ने नासिरुद्दीन महमूद की हत्या कर दी। सबसे योग्य और सबसे प्रतिभाशाली और Iltutmish का सबसे प्रेम का लड़का था नासिरुद्दीन महमूद, और ये बहुत अच्छा लड़का था, बहुत न्यायप्रिय व्यक्ति था। कौन? नासिरुद्दीन महमूद। और इवाज खां भी एक न्यायप्रिय व्यक्ति था, ठीक, इवाज खां भी एक न्यायप्रिय व्यक्ति था। इवाज खां ने अच्छे अच्छे काम करवाए बंगाल में, सड़कों का निर्माण करवाया, पुल बनवाए, ठीक है, कृषि के अच्छे अच्छे काम किए इसने। तो इससे इतना क्रोधित हुआ Iltutmish, Iltutmish वापस आया, खुद वापस आया 1231 में, और 1231 में इवाज खां को मौत के घाट उतार के Iltutmish वापस गया और बंगाल को फिर से एक बार अपने में शामिल कर दिया। 1229 है, ठीक है, 1231 नहीं, 1229, 1229, 1229 में Iltutmish अपने लड़के से इतना प्यार करता था। Iltutmish ने इतना सुंदर मकबरा बनवाया सुल्तानगढ़ी में, सुल्तानगढ़ी का मकबरा अब तक का सबसे सुंदर मकबरा है सुल्तानगढ़ी का मकबरा। मुगलों से पहले जो मकबरा बना है ना दिल्ली सल्तनत में, वो है सबसे सुंदर मकबरा। किसका? सुल्तानगढ़ी का। और वो किसने बनवाया? Iltutmish ने बनवाया। और वो किसका मकबरा है? Iltutmish के लड़के नासिरुद्दीन महमूद का मकबरा है। Iltutmish को मकबरा शैली का जन्मदाता या प्रवर्तक भी कहा जाए तो गलत नहीं होगा, ये इतिहासकार कहते हैं। इतिहासकार मानते हैं कि नासिरुद्दीन महमूद का जो मकबरा बनवाया गया उससे पता चलता है कि कितना इसका आर्किटेक्चर में दिमाग चलता होगा। किसका? Iltutmish का। गुलाम है और भारत में देख रहे हो गुलाम शासन कर रहे हैं, और हमारे रणथंभौर में राजपूत हैं, ठीक, ग्वालियर में राजपूत, इन्होंने स्वतंत्र सत्ता की स्थापना की। राजपूतों से भी युद्ध करना पड़ा Iltutmish को। ये देखो राजपूतों से युद्ध, ठीक, बंगाल विजय हो गई, राजपूतों से युद्ध देखो अब आप, राजपूतों से युद्ध। 1231 में ग्वालियर पर आक्रमण, ठीक, ग्वालियर में राजपूत है मंगलदेव, मंगल पांडे, मंगलदेव सिंह राजपूत, कुंवर मंगलदेव सिंह राजपूत, इनका शासन है। Iltutmish गया, Iltutmish ने हरा दिया, ग्वालियर को जीत लिया। ग्वालियर से आगे गया बयाना, बयाना को भी जीत लिया। उसके बाद आया रणथंभौर, रणथंभौर को जीतता, लेकिन गुजरात में से चालुक्यों की सेना गई और Iltutmish को वापस लौटना पड़ा। वापस लौटते समय इसने विदिशा पे आक्रमण किया, विदिशा या भेलसा। विदिशा के जितने मंदिर थे एक एक करके तोड़वा दिए, पूरे मंदिरों को ध्वस्त कर दिया Iltutmish ने, और पूरे मंदिरों को लूट डाला और पूरी धन संपत्ति लेके दिल्ली निकला। ठीक, विदिशा से आगे बढ़ के बाबा महाकाल, महाकालेश्वर मंदिर उज्जैन, महाकालेश्वर मंदिर को जला के ध्वस्त कर दिया, पूरा मंदिर तोड़ के छिन्न भिन्न कर दिया। जय बोलो बाबा महाकाल की। महाकाल मंदिर को तोड़ दिया किसने? Iltutmish ने तोड़ दिया हमारे महाकाल के मंदिर को Iltutmish ने। अपार धन संपत्ति लेके दिल्ली लौट गया। ठीक, ये Iltutmish के काम। थोड़े से फैक्ट सुन लो अब आप। Iltutmish ने जो अपना कुतुब मीनार है ना, ऐसा कुछ कुतुब मीनार, कुतुब मीनार को कंप्लीट करवाने का काम किसने किया? Iltutmish ने किया। इक्ता सिस्टम आप ध्यान रखें, तुर्कानी चेहलगानी चालीस गुलाम सरदारों का समूह, वो आप ध्यान रखें। ठीक, बारह सौ पंद्रह तराइन का तीसरा युद्ध, ये आप ध्यान रखें। कुछ लोगों ने मुझे कहा था कि एग्जाम ओरिएंटेड बताएं, फैक्ट बताएं, तो मैं फैक्ट भी बता रहा हूँ। ठीक, इसको कंप्लीट करवाया। ठीक, इसकी चार मंजिला करवा दिया इसको, किसको? कुतुब मीनार को, दो सौ पच्चीस फीट। ठीक, सुल्तानगढ़ी का मकबरा और Iltutmish का ये, इसको पूरा करवाना, किसको? कुतुब मीनार को। एक सूफी संत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की याद में बनवाया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने, उसको कंप्लीट करवाया किसने? Iltutmish ने। दो सौ पच्चीस फीट हाइट करके छोड़ दिया। ठीक, जिसे बाद में फिरोज शाह तुगलक करवाएगा, क्योंकि बिजली गिरने से इसकी ऊपर की स्ट्रक्चर टूट जाती है, तो उसमें एक मंजिल फिर से बनवाता है। ठीक है, तो ये काम भी किसने करे? Iltutmish ने करे। अब हुआ ये है दोस्तों, इसके समय एक विचित्र घटना हुई, जिसे मैंने सोचा है कि मैं अलग से पढ़ाऊं, लेकिन मैं आपको केवल हिंट कर दे रहा हूं। ठीक है, इसके समय हुआ था मंगोल आक्रमण। मैं नेक्स्ट क्लास में पढ़ाऊंगा, लेकिन मैं थोड़ा सा हिंट कर रहा हूं।
ठीक, इसके समय एक आक्रमण हुआ था, मंगोलों का आक्रमण। ठीक है, मंगोल आक्रमण मैं अलग से पढ़ाऊंगा। मंगोल 1218 पूरे मध्य एशिया पर जिन लोगों का शासन था वो थे ख्वारिज्म। पूरे मध्य एशिया, गजनी, ईरान, इराक सब पे किसका शासक हो गया था? ख्वारिज्म शाह का। चीन के दक्षिणी भाग में एक खूंखार जनजाति मंगोल, जिनका नेता येदुगाई का लड़का चंगेज खान। चंगेज खान ने 1218 ख्वारिज्म साम्राज्य पर आक्रमण किया, पूरे मध्य एशिया को ध्वस्त कर दिया। ऊपर ईरान, अपना तुर्क, चीन की दक्षिणी सीमा, रूस की दक्षिणी सीमा, भूमध्य सागर और पूरा मध्य एशिया चंगेज खान ने जीत लिया, पूरा मध्य एशिया। वो चंगेज खान ऐसा व्यक्ति है भाई कि ये जहां भी आक्रमण करेगा वहां के राजा को मारेगा। आप समर्पण कर दो, आप हाथ जोड़ो, पैर जोड़ो, पूरी सेना को कटवाएगा। ठीक, और ये ऐसा व्यक्ति है कि चलो राजा को मारा ठीक है, सेना को मारा ठीक है, ये आम जनता तक को नहीं छोड़ता था, पूरे लोगों को कटवा देता था। जो युवा हैं उन लोगों को अपने सेना में भर्ती के लिए रख लेता था, जो महिलाएं हैं उनको दासी बना लेता था, उनके साथ विवाह कर लेता था, जो भी है। ठीक है, और कृषि करने के लिए ये आम जनता को क्या कर लेता था, गुलाम बना लेता था। इतना खतरनाक व्यक्ति, बूढ़ों को मार देता था ऐसा व्यक्ति। ख्वारिज्म शाह को बीच चौराहे पे काट डाला। बहुत धमका रहे थे, कह रहे थे भारत को लूट डालेंगे, हो गया मंगोल चंगेज खान। ठीक है, ख्वारिज्म शाह का लड़का था जलालुद्दीन। कभी-कभी इसका नाम अलाउद्दीन मंगबर्नी भी मिल सकता है आपको, जलालुद्दीन या अलाउद्दीन मंगबर्नी। ठीक है, ये व्यक्ति अलाउद्दीन मंगबर्नी या जलालुद्दीन, ये यहाँ से भाग के आया था नासिरुद्दीन कुबाचा के पास। सिंधु नदी तक इसका हो चुका है पूरा। चंगेज खां ढूंढते ढूंढते आए पीछे, सिंधु नदी पे आके रुक गए, कहता हो सकता है इसके आगे दुनिया ही नहीं है।
चंगेज खां को लगा ऐसा कि दुनिया ही नहीं है, और उसने सोचा कि यहाँ आने से अच्छा है कि मैं इधर उधर मुंह मार लूँ, इधर उधर पूरा जीत लूँ। तो नासरुद्दीन कुबाचा से बोला था उसने, किसने? जलालुद्दीन या अलाउद्दीन मंगबर्नी ने, कि मदद करो यार। तो इसने कहा कि बड़े साहब हैं iltutmish. iltutmish के पास गया कौन? अलाउद्दीन मंगबर्नी। iltutmish ने कहा कि चाचा ऐसा है कि वो योगी आदित्यनाथ टाइप का है जो बुलडोजर लेके निकला है, कहते कि मैं आपकी मदद नहीं कर पाऊंगा। हाथ जोड़ के सभी ने निवेदन करके iltutmish ने मना कर दिया। और अगर iltutmish सेना लेकर गया होता तो आप आज की तस्वीर कुछ और ही पाते, आज हम कुछ और ही हिस्ट्री पढ़ रहे होते। शायद आज तक भारत पे दूसरा कोई व्यक्ति शासन ही नहीं कर पाता। अगर चंगेज खां भारत आया होता तो क्या तस्वीर होती, सोचो आप दिमाग में। ऐसा व्यक्ति है कौन? चंगेज खान। ठीक, तो iltutmish के समय भारत में मंगोल आक्रमण का भय उत्पन्न हुआ। iltutmish के समय भारत में चंगेज खां के आक्रमण का भय उत्पन्न हुआ। iltutmish के समय भारत में सिंधु नदी तक चंगेज खां का साम्राज्य स्थापित था। भागकर आया हुआ व्यक्ति कौन था? अलाउद्दीन मंगबर्नी। अच्छा हुआ iltutmish ने मना कर दिया। iltutmish की दूरदर्शिता के कारण भारत मंगोलों के आक्रमण से बच गया, ये इतिहासकार कहते हैं। अगर और कोई होता तो युद्ध करने चला जाता, तो पूरा वंश मिटा देता, वो आग लगा देता इसको खड़े करके iltutmish को। तो iltutmish समझदार निकला और iltutmish ने क्या किया? आक्रमण नहीं किया। ये iltutmish की दिमाग की बात रही है। ठीक, तो iltutmish ने अच्छा किया, मना कर दिया। ये मंगोल आक्रमण का भय इसके समय आया था। ठीक है, तो ये थी भाई अपने iltutmish की कहानी। 1215 अली मर्दन खां से युद्ध, मंगोल आक्रमण, पूरे फैक्ट हैं इसके समय, एक एक युद्ध इसका फैक्ट है। महाकालेश्वर मंदिर को तोड़ना, भेलसा के मंदिरों को तोड़ना, ये सारे इसके टाइम के घटना है। इसके टाइम की पूरी महत्वपूर्ण क्या है, घटना है भारत की। ठीक, अब iltutmish को ये लगने लगा कि भाई मेरी हो चुकी है उम्र और मुझे साम्राज्य का विभाजन कर देना चाहिए, यानी कि उत्तराधिकार की समस्या iltutmish के सामने आ चुकी है, उत्तराधिकार की समस्या। अब iltutmish को लगने लगा है कि मुझे एक उत्तराधिकार को चुन लेना चाहिए, ठीक, जो इसके बाद शासक बने। तो जो योग्य लड़का था नासिरुद्दीन महमूद, वो तो मर चुका, और नासिरुद्दीन महमूद के शोक में देखो कितना iltutmish ने किया है काम। तो नासिरुद्दीन महमूद तो मर चुका है, लड़की है रजिया, इस पे विश्वास है, ठीक। तो गुलामों ने मान लिया कि ठीक है रजिया को बना दो, कोई दिक्कत नहीं है। जो इसके गुलाम थे और बाकी सरदार थे उन्होंने भी कहा कि रजिया अच्छी है, योग्य लड़की है, उसको बना दो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इसका जो पीएम है, प्राइम मिनिस्टर वजीर इमाम उल मुल्क, इमाम उल मुल्क को टेंशन, कहता कि नहीं वो लड़की नहीं बन सकती। इमाम उल मुल्क और रुकनुद्दीन फिरोज शाह दोनों मिलके षड्यंत्र करने लगे कि हम बनेंगे। इमाम उल मुल्क ने जाके बताया कि तुम्हें बीड़ी पीने से फुर्सत नहीं, तुम्हारी बहन उधर सुल्तान बनने वाली है, बाप ने कह दिया कि सुल्तान बन जा। तो रुकनुद्दीन फिरोज शाह ने कहा क्या दिक्कत है, अपनी दीदी तो बन रही है। तो कहता कि अरे भाई, कहने लगे तुम शासक टाइप के दिखते हो यार, तुम सुल्तान हो। कहते iltutmish से ज़्यादा योग्य हो तुम। तो रुकनुद्दीन ने कहा कि ऐसा है क्या, अपन ऐसा लगता है कि शासक बन सकता है। यहाँ से लहर खाते खाते ऐसा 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 सीधा गया। कहते पापा गलत बात है, तुम रजिया कैसे बना सकते हो, लड़का जिंदा है अभी। तो iltutmish ने कहा कि वक्त बताएगा कि किसको शासक बनना चाहिए। 1235 iltutmish गया बामियान अभियान, बामियान अभियान। और iltutmish ने अपनी लड़की रजिया को कहा कि तू जब तक शासन चलाना, मैं बामियान अभियान पे हूँ, ठीक, साम्राज्य विस्तार के लिए। तो बामियान अभियान पे गया, लेकिन रास्ते में iltutmish की तबीयत खराब हो गई और वो वापस आ गया। 1236, एक साल बाद आके देखा यों का त्यों ए टू जेड एकदम बेसा के बेसा दरबार उसको चलता हुआ मिला। उसने देखा कि बढ़िया गुलाम सरदार हैं, बढ़िया दरबार लग रहा है, ठीक है, मुंह बांध के आया था iltutmish दरबार में। iltutmish ने ये भी नहीं कहा कि रुको कि मैं आ गया हूँ। iltutmish ने पूरा देखा कि हाँ मेरी लड़की बहुत अच्छे से शासन चला रही है, और उसने वहीं फैसला कर दिया कि रजिया नेक्स्ट सुल्तान, लेकिन रुकनुद्दीन फिरोज शाह विद्रोह करेगा, ठीक, ये उसने फैसला किया। 1236 में iltutmish की मृत्यु हो गई तबीयत खराब होने के कारण।
अब नेक्स्ट क्लास में भाई रजिया को पढ़ेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके, वीडियो को लाइक करके, बढ़िया से बेल आइकन को प्रेस करके रख दो, बहुत मज़ा आएगा। इसके टाइम की कहानी सबसे मस्त लगती है मुझे, बहुत मज़ा आएगा, ठीक है। तो iltutmish ने रजिया को नेक्स्ट सुल्तान के रूप में बैलेट कर दिया है, लेकिन रुकनुद्दीन फिरोज शाह मना कर रहा है, ठीक। iltutmish के टाइम के कुछ फैक्ट हैं, आप ध्यान रखना। जैसे 1215 ईरान अपने तराइन का तीसरा युद्ध, सुल्तानगढ़ी का मकबरा, iltutmish का खुद का मकबरा iltutmish ने ही बनवाया था जो दिल्ली में है, ठीक है। iltutmish ने भारत में इक्ता प्रणाली को शुरू किया। iltutmish ने भारत में टकों में टकसाल, ठीक है, ये समझा दूं मैं आपको, ये सिक्के चलवाए, यानी कि जो टकसाल सिक्के को टकेगा उसका नाम इस पर अंकित होगा, इसे कहते हैं टकों पे टकसाल। ये सिक्के ईरान में चलते थे। ये देखो, मुद्रा अर्थव्यवस्था फिर से शुरू होने वाली है। टकसाल वाले ये सिक्के किसने चलवाए? iltutmish ने चलवाए। iltutmish का जो सिक्का था वो 195 ग्रेन का था, ठीक है, और वो सिक्का था तांबे का, ठीक, 195 ग्रेन का सिक्का चलवाया था, तांबे का सिक्का था, जिसे कभी-कभी जीतल कहा जाता है, ठीक। ये सिक्के इसने चलवाए थे। iltutmish ने ही अपने उसको पूरा करवाया, क्या कहते हैं, कुतुब मीनार को, जो आजकल यूनेस्को ने ले चुका है गोद, ठीक है। ये फैक्ट है, आप ध्यान रखना, ठीक। नेक्स्ट क्लास में है उत्तराधिकार का युद्ध, रजिया है, रुकनुद्दीन फिरोज शाह है, इमाम उल मुल्क है। बहुत मज़ा आएगा दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना बस, और नेक्स्ट क्लास के लिए वेट करना। तब तक के लिए दोस्तों इजाज़त चाहता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।